टेलर की दुकान में काम करता था, उस वक्त हफ्ते में दस रुपये मिलते थे। मॉम भी मतलब दूसरों के घर में काम वाम करते थे, बर्तन वर्तन धोने का, कपड़े धोने का। तो वो जो कबाड़ी था वो कहता है कि भाई अगर तू नेक्स्ट टाइम आया ना तो मैं पुलिस में दे दूंगा। सबको काम मिला उस एक फिल्म से, लेकिन जो एक्टर्स थे हम जैसे, उनको काम नहीं मिला। उसको छोड़ने के बाद एहसास हुआ कि सपना जब टूटता है तो कैसा महसूस होता है। एक दो महीने के लिए काफ़ी ब्लैंक था। उसी से फिर मैंने मुंबई में घर लिया और गाड़ी भी ले ली उसी टाइम पे, जब मैं अराउंड ट्वेंटी वन ईयर्स का रहूँगा। हेलो नमस्ते, वनकम, वाला मरहबा, अस्सलाम वालेकुम। This is Mohammad Salim Khan, welcome to Josh Talk. जब मैं चार या पाँच साल का था तब हम लोग मुंबई आए। मेरी स्कूलिंग यहाँ से हुई एंड uh, फिर कॉलेज में मैंने uh, अपना डिग्री भी यहीं से कंप्लीट किया। तो uh, शुरू में हमारी घर की जो कंडीशन थी वो उतनी अच्छी नहीं थी, मतलब फाइनेंशियली उतना अच्छा नहीं था। हमें काफ़ी चीज़ों में you know adjust करना पड़ता था, सैक्रिफाइस करने पड़ते थे। तो उस वक्त हम मुंबई में रहते थे, हमारा मुंबई में घर नहीं था, हम एक रेंटेड हाउस में रहते थे। रेंटेड हाउस मतलब उस टाइम पे मेरे ख्याल से दो ढाई हज़ार रेंट था घर का। तो मॉम भी मतलब दूसरों के घर में काम वाम करते थे, बर्तन वर्तन धोने का, कपड़े धोने का। घर की कंडीशन उतनी अच्छी नहीं थी। मॉम भी जॉब करते थे, डैड भी जॉब करते थे एंड दोनों की सैलरी लगभग पाँच छः हज़ार हुआ करती थी और उसमें से आधे पैसे हमारे uh, uh, घर के रेंट में चले जाता था, खाने पीने में, तो कुछ बचता नहीं था। और उस टाइम पर uh, मेरे को कहा गया था कि पढ़ाई अच्छी करनी है, पढ़ाई अच्छी करोगे तो ये जो घर की कंडीशन है ये थोड़ा अच्छी होगी। तो <clears throat> ऐसा हुआ कि मैं अपनी पढ़ाई कर रहा हूँ और मुझे क्रिकेट खेलने का बड़ा शौक़ था, तो क्रिकेट में ज़्यादातर मेरा वक्त ज़्यादा था एंड पढ़ाई में भी मैं अपना काफ़ी अच्छा देता था। तो ये धीरे धीरे बैकग्राउंड में चल रहा था कि पैसे की दिक्कत है कभी, लेकिन मैंने इतना मतलब जाके सोचा नहीं कि पैसा कमाना ही है। तो हम लोग जब आ, हमारे शाहनगर गार्डन है वहाँ पर हम खेलने के लिए जाते थे, तो गार्डन के आसपास बहुत सारे ऐसे खीले पड़े होते थे। तो मैंने देखा कि मेरा एक दोस्त है, सारे खीले को जमा कर रहा है और जाके उसको बेचता है। मैंने बोला आइडिया तो बड़ा अच्छा है यार, मतलब इसमें हमें से दो चार रुपये तो मिल ही जाएंगे। और उस वक्त दो चार रुपये मतलब बहुत बड़ी बात। वहाँ पर पच्चीस पैसे का एक चॉकलेट आता था, मतलब वो टाइम की बात है, दस पैसा भी चलता था हमारे टाइम पे। तो मैंने भी फिर शुरू किया, आसपास नज़र मेरी रहती थी खीलों पे, कोई ऐसे लोहा हुआ कहीं पड़ा हुआ तो लोहा उठा के हम बेचते। तो एक दिन गड़बड़ हो गई, मैं रेलवे ट्रैक से एक लोहा उठा लिया और जाके उसको बेचने के लिए गया। तो वो जो कबाड़ी था वो कहता है कि भाई अगर तू नेक्स्ट टाइम आया ना तो मैं पुलिस में दे दूंगा। मैंने बोला क्यों, ऐसा क्या हो गया? बोलते ये रेलवे का लोहा है, ये नहीं बेच सकते तुम लोग। तो मैंने कहा कि अच्छा ठीक है चलो। उस टाइम के बाद से फिर मैंने लोहा उठाना ही बंद कर दिया। तो ऐसे छोटे मोटे चीज़ें थी।
जो पैसे कमाने के लिए करते थे। और उसके बाद फिर मैं एक लेडीज़ टेलर की दुकान में काम करने लगा। मेरी मॉम ने बोला कि घर के बाजू में ही है, थोड़ा सीख लेगा, कुछ ना कुछ पैसे आ जाएंगे। तो वो भी काम किया मैंने, लेकिन वही था कि कोई भी काम मैं करता था तो दिल से करता था। तो टेलर की दुकान में काम करता था, उस वक्त हफ्ते में दस रुपये मिलते थे। ये थी हमारे काम वाली स्टोरी। अब क्रिकेट के ऊपर आते हैं। तो क्रिकेट मैंने बहुत अच्छा खेला। मैं जैसे ही शिवाजी पार्क में मेरा मैदान होता था, वहाँ पर हमने क्रिकेट सीखना मैंने शुरू किया। और जैसे मैंने क्रिकेट को ज्वाइन किया, मैं तीन चार महीने के बाद MCA Mumbai cricket association का कैंप्स होता है, दादर से मैं सेलेक्ट हुआ था। और ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है कि भाई तुम तीन महीने प्रैक्टिस कर रहे हो और तुम वहाँ पर सेलेक्ट हो गए, और लोग वहाँ पर तीन तीन साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं, सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं। तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा था। मैंने अंडर अंडर फिफ्टीन एक साल खेला, अंडर सेवनटीन एक साल खेला मैंने, तो उसमें भी काफ़ी अच्छे लेवल तक पहुँचा था। मतलब एक ऐसा टाइम था कि मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ और वहाँ पर हमारे Vinod Kambli sir you know batting कर रहा मैं बॉलिंग कर रहा हूँ उनको, तो वो लेवल तक पहुँच गया था मैं, काफ़ी अच्छा उसमें भी किया। अब ये थी नॉर्मल स्टोरी, धीरे धीरे चल रही है गाड़ी, और एक लाइफ में इंसिडेंट होता है जो कि सब कुछ बदल देता है। मैं, मेरा भाई और मॉम, हम लोग वेस्ट बंगाल में थे और डैड बीमार हो गए। और जब डैड बीमार हुए यहाँ पर तो सब कुछ बदल गया, सब कुछ ख़त्म हो गया। अब जब वापस हम वेस्ट बंगाल से मुंबई आए तो हमने देखा कि अभी हमारे पास कुछ भी नहीं है, ज़ीरो है। एंड then मेरे को अंदर से एक चाहत आई, उस वक्त मैं लगभग टेंथ में रहूँगा, अंदर से एक चाहत आई कि अब लाइफ में कुछ करना है, अब पैसे कमाने हैं। तो जो पैसे कमाने के लिए मैं इधर उधर you know हल्के फुल्के कुछ ना कुछ काम कर रहा था, अब थोड़ा सीरियसली मैं करने लगा। उसके बाद में फिर मैं Network मार्केटिंग कंपनी ज्वाइन किया। वहाँ पर मतलब सोच वाइज मेरी सारा डेवलपमेंट वहाँ से हुआ है। और वही एक टाइम था जब मुझे अपना क्रिकेट छोड़ना पड़ा, because uh, मैं जब क्रिकेट खेलता था, जैसे कि मैंने कहा कि हर काम को मैं बहुत एक्सट्रीम तरीके से करता था, तो क्रिकेट खेलते खेलते ऐसा हुआ कि ना मैं फास्ट बॉलर था, मेरे को बैक में इंजरी हुई और उसको छोड़ने के बाद एहसास हुआ कि सपना जब टूटता है तो कैसा महसूस होता है, क्योंकि मेरे लाइफ का उस टाइम पे क्रिकेट ही सब कुछ था। मतलब सोते हुए, खाते हुए, पढ़ाई करते हुए, हर टाइम दिमाग में क्रिकेटर बनना है, क्रिकेटर बनना है, वो प्रोफेशन को चूज़, मतलब वो कुछ मुकाम हासिल करना उसमें, एंड सडनली पता चलता है कि तुम कर ही नहीं सकते। तो अब एक दो महीने के लिए काफ़ी ब्लैंक था। फिर मैंने सोचा कि चलो ठीक है, अभी क्रिकेट को थोड़ा साइड में रखते हैं। अब जो बेसिक नीड्स है घर की, कि पहले एक घर चाहिए, then हमें एक एक, एक गाड़ी चाहिए, और बचपन का एक सपना था कि एक स्पोर्ट्स बाइक होनी चाहिए। तो फिर काम करना शुरू किया और मेरे अंदर पता नहीं ये बचपन से ही था कि कोई भी काम अगर आप मैं कोई भी काम अगर मैं कर रहा हूँ ना तो मैं उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ। मैं ये नहीं सोच रहा हूँ कि अब ये काम मुझे कहाँ लेके जाएगा, कहाँ तक पैसे मिलेंगे या फिर आ, कितना कामयाब बनूंगा, मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता। मैं सिर्फ ये कि मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी आई है, मैं जितना बेहतर तरीके से उसको कर सकूँ मैं करूँगा। मेरे को नहीं पता आगे क्या होगा। सडनली पता चला कि you know e commerce करके कोई चीज़ होती है। वो भी एक इंसिडेंट है कि मेरे कॉलेज में, रिजवी कॉलेज में था, वहाँ पर फ्लिपकार्ट का लोग प्रमोशन करने के लिए आए थे। तो फ्लिपकार्ट बहुत नया नया था उस टाइम पे, मतलब जस्ट उसने शुरू ही किया होगा, लेकिन फिर भी वो चीज़ इतनी बढ़िया थी कि मेरे को जाके पूछना पड़ा। और जब मैंने उनसे पूछा कि ये क्या चीज़ है, तो वो इंग्लिश में बोलने लग गए। और फिर मैं समझा अच्छा ऐसा है वैसा है, तो कुछ समझ में आया नहीं। फिर मैंने वो फ्लिपकार्ट जो था वो फ्लिपकार्ट को आके गूगल पे टाइप किया और एक नोकिया का फ़ोन था मेरे पास, वो तीस सेकंड बाद एक पेज को लोड करके दिखाता था। फिर वहाँ से स्टडी करना शुरू किया। Then वो आइडिया आया कि ई कॉमर्स कर सकते हैं। ई कॉमर्स के लिए उस टाइम पे ईबे था। फिर वहाँ से उस टाइम पे ई कॉमर्स कंपनी चल रही थी, इन्फीबीम, शॉप क्लूज़, ये सारी कंपनीज थी जिसमें हम लोगों ने फिर अपने प्रोडक्ट्स लिस्ट करना शुरू किया। एंड then धीरे धीरे उसमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ हुआ, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ हुआ। मतलब वो एक कंपनी थी जिसको मैंने शुरू किया एंड then उसी से फिर मैंने मुंबई में घर लिया और गाड़ी भी ले ली उसी टाइम पे जब मैं अराउंड ट्वेंटी वन ईयर्स का रहूँगा। तो जब मेरे को घर लेना था, गाड़ी लेना था, तब मैंने एक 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 विजन देखा था लाइफ में कि ये मुझे चाहिए। और जस्ट इमेजिन करो कि आपने कोई चीज़ सोचा, आपको मिल गई, अब तुम क्या करोगे? तुमने लाइफ का कोई बड़ा प्लान सोचा नहीं कि तुमको लाइफ में ये करना वो करना, तुमको जो चाहिए तो तुमको मिल गया, अब तुम क्या करोगे? तो मेरे लिए कुछ था ही नहीं, मैं भटक रहा था यहाँ वहाँ। तो अच्छे खासे पैसे कमा लिए और बस अभी पैसे यहाँ उड़ा रहा हूँ, वहाँ उड़ा रहा हूँ, यहाँ घूमने जा रहा हूँ, वहाँ घूमने जा रहा हूँ। अब मैं सोच रहा था कि ऐसे तो काम चलेगा नहीं, कुछ ना कुछ तो लाइफ में चाहिए ज़िंदगी में। मतलब ऐसा तो नहीं है यार कि यार मतलब चुपचाप बैठ जाओ, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। फिर मैंने सोचा कि अभी क्रिकेट तो नहीं है, लेकिन क्रिकेट के बाद कौन सा ऐसा प्रोफेशन है जो मेरे दिल के काफ़ी करीब है, तो वो था फिल्म्स, बॉलीवुड। क्योंकि मतलब कोई भी मूवी लगती थी, हम अपने घर में टीवी होती नहीं थी, दूसरों के घर में जाके देखते थे। तो मैंने कहा कि इसमें कुछ कर सकते हैं, अगर इसको भी दिल से करूँगा तो कुछ ना कुछ तो हो जाएगा। और चूँकि थोड़ा आंट्रप्रनोर वाला दिमाग था मेरा, तो मैं ऐसे नहीं कि सडनली कहीं पे भी जाके ऑडिशन देने लगूंगा, बोलूँगा मैं एक्टर हूँ भाई मेरे को काम दो। वैसा मेरे को पता था कि अगर कोई भी चीज़ को हासिल करना है तो आपके पास एक फॉर्मल एजुकेशन होना चाहिए, प्रॉपर टेक्निक होनी चाहिए, सब कुछ है तो अब उस प्रोफेशन में आ, माहिर हो सकते हो और लाइक ज़िंदगी में कुछ कर सकते हो। तो मैंने पहले एक्टिंग सीखी, मैंने एक साल थिएटर किया मैंने, एंड फिर ये सब सीखने के बाद में अब मैं इंडस्ट्री में गया, ऑडिशन दिया और मैं इतना लकी था, पता नहीं, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लकी हूँ इस मामले में मैं कि कोई भी काम करने के लिए जाता हूँ मेरे को इनिशियली सक्सेस मिल जाती है। फिर मैं ऑडिशन देने के लिए गया, काम मिलते गए। मैंने पाँच महीना तक लगभग काम किया, पाँच छः महीना, और उस पाँच छः महीने में लगभग मैंने पाँच छः लाख रुपए कमा भी लिए थे और अच्छे अच्छे एड्स किए, मतलब अच्छे सेलिब्रिटीज़ के साथ भी एड्स किया मैंने। तो अब ऐसा था कि मैंने थिएटर किया है, एक्सट्रीम लेवल की एक्टिंग की हुई है, एंड then you know Ashwatthama जैसे कैरेक्टर किया हुआ है। तो मेरे को ऑडिशन जब मैं क्लियर कर लेता था तो मेरे को ऐसे बुलाते थे, बस एक फ़ोटो खींचते थे, बोलते थे जाओ तुम्हारा काम हो गया, ये लो तीस हज़ार रुपये। तो मेरे को ये पसंद नहीं है, मतलब पैसे तो चलो ठीक है, लेकिन वो मज़ा नहीं आ रहा था। जिस तरह की एक्टिंग करनी थी, जिस तरह का काम करना था, वो हो नहीं रहा था। तो फिर मैंने इंडस्ट्री मतलब काइंड ऑफ छोड़ दी। मैंने कहा कि नहीं नहीं ऐसे तो नहीं चलेगा, मैं खुद का ही पिक्चर बनाऊंगा, एक काम करता हूँ। तो फिर मैंने अपनी टीम इकट्ठा किया और खुद का ही फिल्म फेस्टिवल, खुद का ही फिल्म्स बनाने लगे हम लोग, शॉर्ट फिल्म्स बनाने लगे। तो हम लोगों ने जितने मेरे स्कूल के स्टूडेंट्स थे सबको मैंने जमा किया। अब हमने फिल्म बनाना शुरू किया और फिल्म बनाने के बाद में हमें काफ़ी अच्छा सक्सेस मिला उसमें भी। तो हम लोगों ने जो प्रोफेशनल फिल्म बनाया था, पहला ही फिल्म, और उस पहला फिल्म को हम लोगों ने फेस्टिवल्स में भेजा था और नासिक फिल्म फेस्टिवल्स में मेरे ख्याल से दो हज़ार सोलह I guess, दो हज़ार सोलह या दो हज़ार पंद्रह को बेस्ट स्टूडेंट फिल्म मेकर का अवार्ड मिला था। और वो हम लोग के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी कि यार हमने कुछ कर लिया है। अब क्या आता है कि अगर तुम्हारी एक फिल्म फिल्म फेस्टिवल में जाके कुछ अवार्ड जीतती है ना, तो तुम्हारी थोड़ी इज्जत बढ़ जाती है, तुमको काम मिलने के अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाते हैं। तो सबको काम मिला उस एक फिल्म से, लेकिन जो एक्टर्स थे हम जैसे, उनको काम नहीं मिला। तो जितने भी मेरे जिन जिनको काम मिला वो सब छोड़ के चले गए। अब बच गए, अब बच गया मैं और मेरे कैमरा गियर्स। मैंने सब उठा के साइड में रख दिए और फिर मैंने सोचा कि अब क्या करना है। और एक साल तक भटक रहा था मैं। फिर सडनली एक बार यूट्यूब में मेरे एक दोस्त ने कहा कि देख यार ये व्लॉगिंग करके कोई एक चीज़ होती है। फिर मैंने व्लॉग देखा, मुझे लगा यार ये तो ये तो मतलब काइंड ऑफ डॉक्यूमेंट्री है, मतलब ये तो मैं भी कर सकता हूँ। मैंने यूट्यूब को ज्वाइन करने का रीज़न जो था वो था सबसे पहले कि मैं जब एक्टिंग करने के लिए जाता था तो बड़े-बड़े कैमरा होते थे, इससे भी बड़े-बड़े कैमरा, वहाँ पर इतने सारे लाइट्स और इतने कैमरा और लोग पीछे होते थे पचास साठ, तो कैमरे के सामने बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाता था मैं। और कॉन्शियस होने की वजह से मैं कुछ कर ही नहीं पाता था। अगर हिंदी में कुछ बोलना तो टूटी फूटी हिंदी में हमने बोल दिया। एक जुहू में मेरे को ऐड मिला था और जब मैं इंडस्ट्री में था, ऑडिशन दे रहा था, मेरे को ना साउथ वाले काम ज़्यादा मिल रहे थे। तो मेरे को ऐसा था कि कैमरे के सामने मैं बहुत कॉन्शियस हो जाता हूँ, बाकी ऐसे कैमरे के पीछे यहाँ वहाँ तो बहुत शेर बनता हूँ, लेकिन जैसे आ गया तो चूहा हो जाता हूँ। तो मेरे को ना ये मेरे अंदर कमज़ोरी थी।
और अभी तक मैंने जितना भी कुछ किया है ना अपनी लाइफ में, मैंने अपनी कमज़ोरी को स्ट्रेंथ बनाया और वो स्ट्रेंथ बनाने के बाद में मेरे को चीज़ें मिली है। तो जब यूट्यूब मेरे सामने आया, व्लॉगिंग सामने आया, और फिर मैंने सोचा अरे यार ये तो मैं करना चाहता था यार। और चूँकि मैं फिल्में बहुत देखता था उस टाइम पे, तो फिल्में देख देख के इंस्पिरेशन आता था कि ये जगह पे जाना है एक बार। तो जैसे दिल चाहता है हमने देखा तो भाई गोवा जाना है अपने को, सबको जाना है गोवा। गोवा का प्लान हम लोगों ने ऐसे सौ बार बनाए होंगे, सौ बार कैंसिल हुए रहेंगे, लेकिन गोवा जाना है भाई। मेरे लिए यूट्यूब ज्वाइन करने का रीज़न ये नहीं था कि आ, मेरे को पैसे कमाने हैं, मेरे को नंबर्स बढ़ाने हैं, मेरे को फेम चाहिए, ऐसा कुछ भी दिमाग में नहीं था। मेरा ऐसा था कि मैं यहाँ से सीखूंगा और मैं एक्टिंग में यूज़ करूँगा। फिर मैंने यूट्यूब जब करना शुरू किया था तो धीरे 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 करते गया और फुल बॉलीवुड स्टाइल में मैं व्लॉगिंग करता था। एक हफ्ते में एक वीडियो रिलीज़ करता था, वो भी कब? फ्राइडे के दिन, क्योंकि फ्राइडे के दिन सब पिक्चर रिलीज़ होती है, तो मेरा व्लॉग रिलीज़ होता था फ्राइडे के दिन। एक हफ्ते में एक व्लॉग डालना शुरू किया, लोगों ने उसको पसंद करना शुरू किया। अब जब लोगों ने पसंद करना शुरू किया तो लोग डिमांड करने लगे कमेंट में कि एक और थोड़ा, मतलब हफ्ते में दो व्लॉग डालो। फिर मैंने कहा कि नहीं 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 रहने देते हैं, मतलब ठीक है इतना। कुछ टाइम बाद फिर मैंने उनकी बात सुनी, मैंने हफ्ते में दो व्लॉग्स करना शुरू किया। अब लोगों को और पसंद आया, फिर हफ्ते में तीन व्लॉग्स शुरू कर, तीन व्लॉग्स डालना शुरू किया। और अभी आज ऐसा वक्त है कि मैं एक दिन में तीन व्लॉग्स डालता हूँ। तो वो एक हफ्ते में एक व्लॉग और एक दिन में तीन व्लॉग्स, कितना डिफरेंस आया। उसके पीछे का जो जर्नी है वो ऐसा है कि दो साल तक मैं यूट्यूब को लेके बिल्कुल भी सीरियस नहीं था। मेरे को एडिटिंग सीखनी थी, मैंने सीख लिया। मेरे को फिल्म मेकिंग सीखनी थी, मैंने सीख लिया। मैंने सब कुछ सीख लिया। अब ऐसा है कि ना दो साल बाद ब्रांड्स अप्रोच कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमारा ये प्रोडक्ट आप प्रमोट कर दो, आप इतना इतना। तो मैं इंडस्ट्री में था तो मेरे को पता था कि क्या कोटेशन देना चाहिए, और मैं उस टाइम पे इतने ब्रांड्स को रिजेक्ट कर दिया था कि भाई नहीं चाहिए, मेरा ये है, मैं यही करूँगा, तुमको करवाना तो करो, नहीं तो मत करो। ऐसे करते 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 ब्रांड्स, सौ ब्रांड्स को मैं मना करता था, एक ब्रांड हाँ बोलता था, और वो एक ब्रांड जो हाँ बोलता था अच्छा खासा पैसे दे के जाता था। मैंने कहा कि यार पैसे तो हैं, अगर पैसे इसमें है तो क्यों ना इसको और अच्छे से किया जाए, क्यों ना इसको प्रोफेशन बनाया जाए। तो फिर मैंने एक साल एक्सपेरिमेंट किया ये देखने के लिए कि क्या इसको प्रोफेशन बनाया जा सकता है या नहीं जा सकता है। तो मैंने सोचा था कि मेरे बिजनेस से मैं इतना कमाता हूँ, अगर इससे थोड़ा सा ज़्यादा मैं यूट्यूब से कमा लूँगा ना तो मैं इसको प्रोफेशन बना लूँगा। तो मैंने पूरा एकदम <clears throat> एक साल बहुत अपना दिया, हार्डवर्क किया मैंने, और जो मेरा बिजनेस का इनकम था और मेरा जो यूट्यूब का इनकम था वो लगभग बराबर हो चुका था।
लेकिन जब पैंडमिक आया तो बिज़नेस एकदम से ज़ीरो हो चुका था, एकदम से मतलब ज़ीरो के बराबर, और यूट्यूब वैसे का वैसे ही था। तो मुझे लगा कि यार ये चीज़ सही है, तो फिर प्रोफेशन मैंने बना लिया इस चीज़ को। तो मैंने यूट्यूब को अपना प्रोफेशन बना लिया because मैंने देखा कि पैसे आ रहे हैं और पैसे जितने मुझे चाहिए थे वो पैसे मुझे मिल रहे थे। अब अगर अपनी जर्नी को मैं कंक्लूड करूँ यहाँ पर, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने जो भी काम किया, ठीक है, मुझे उस काम से ये पता नहीं था कि मैं आगे क्या करूँगा। एग्जाम्पल के लिए, जब मैं टेलर का काम कर रहा था, मुझे ये नहीं पता था कि मैं एक टाइम बाद यूट्यूब में वीडियोस बनाऊंगा, बट मेरे को इतना पता था कि मेरे सामने वो टेलर का काम है, मैं उसको अच्छे से करूँगा नो मैटर what. मैंने उसको बेहतर तरीके से किया, और जब एक काम आप बेहतर तरीके से करते हैं और अपॉर्चुनिटी आपके पास जब आती है, तो जो भी काम आपके पास है उसको आप बेहतर तरीके से करते जाओ, जो डॉट्स है वो कनेक्ट होते जाएंगे। लेकिन मुकाम तक पहुंचाने के लिए आपके पास एक सपना होना चाहिए। वो सपना अगर आपके पास हर दिन है, क्योंकि क्या होता है कि काम करते करते कभी कभी सपना छूट जाता है आसपास यहाँ वहाँ। अगर सपना आपके पास हर दम है तो वो सपना आपको ऑटोमेटिकली आपके दूसरे काम तक पहुँचाएगी, और ऐसे करते करते कोई ना कोई काम आप you know कोई ना कोई काम में आप माहिर हो जाओगे और वही काम पे फिर स्टिक हो जाओगे।
Josh Talks is now a Spotify exclusive podcast. The audio version of our talks will be available only on Spotify. If you like this video and you like to listen to more inspiring stories like this, please follow the Josh Talks podcast only on Spotify.
अगर आप भी इस वीडियो के एंड तक पहुंच गए हैं तो मेरी तरह ही आप भी इंस्पायर जरूर हुए होंगे। आपको भी मोटिवेशन मिली होगी अपने सपनों को पूरा करने की। दोस्तों, सपने तो हम सभी देखते हैं, लेकिन हम में से कुछ ही लोग अपने सपनों को पूरा करने में सक्सेसफुल हो पाते हैं। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो भी इंसान अपने गोल्स को अचीव करने में सक्सेसफुल होता है, उन सभी में कुछ कॉमन स्किल्स होती हैं, जैसे कि अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स जो कि स्पोकन इंग्लिश से आती हैं। और दोस्तों, हम सभी इस स्किल को मास्टर करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं जोश स्किल्स ऐप के साथ। इस ऐप में हम वन बाय वन वोकैबुलरी के नए वर्ड्स, ग्रामर प्रैक्टिसेस, रीडिंग और राइटिंग प्रैक्टिसेस के साथ-साथ अपने जैसे अन्य हजारों स्टूडेंट्स के साथ ऑनलाइन इंग्लिश में लाइव बात करके अपनी इंग्लिश को वर्ल्ड क्लास बना सकते हैं। आज ही अपनी सक्सेस की तरफ पहला कदम लें भारत के number one spoken English app Josh Skills के साथ।